Coming Philip Larkin. Coming जो पोइम है ये एक प्राकृतिक पोइम है, Nature poem बोल सकते हैं उसे। ये जैसे इवनिंग का दृश्य का वर्णन करती है और इवनिंग के समय आसपास का जो दृश्य है, घरों का और बगीचों का और पक्षियों की स्थिति, ये सब इसमें वर्णन करती है। ऑन लॉन्गर इवनिंग, एक लंबी शाम, लाइट चिल एंड येलो, उस शाम का प्रकाश जो था वह ठंडा और पीला था। Bathes the serene forehead of houses, और इस प्रकाश से फोरहेड ऑफ हाउसेज, घरों के सामने के हिस्से, सेरनीज जो शांत हिस्से हैं वो उनके ऊपर ये प्रकाश पड़ता है। बैतीज यानी उन घरों के ऊपर प्रकाश पड़ता है तो ऐसा लगता है जैसे वह घर प्रकाश से बैतीज ना नाते हो। ए थ्रश सिंगिंग, एक सोन चिड़िया जो है वो उस समय गीत गाती है जो कि बसंत ऋतु के आने का संकेत देती हुई प्रतीत होती है। Laurel surrounding in the deep bare garden, एक घना और बाउंड्रीहीन या बिना बाउंड्री का बगीचा है जो कि लॉरल जयपत्र के पौधों से घिरा हुआ है। इट्स फ्रेश पीड वॉइस, इस तरह सिंग जो सोन चिड़िया है इसकी आवाज़ ताजगी ताजगी और पीड वॉइस मधुर आवाज़ है। स्नो एस्टोनिशिंग द ब्रिक वर्क, ईंटों का काम करने वालों को भी ये अचंभित करती है। It will be springing soon, it will be springing soon, ऐसा लगता है जैसे शीघ्र ही वसंत ऋतु आ जाएगी। And I was I whose childhood, और मैं जिसका बचपन इज ए फॉरगोटन बोर्डम, जिसका बचपन भुला दिया गया। बोर्डम जो उबन भरा, अब उबन भरा है। फील लाइक ए चाइल्ड, वह फिर से बच्चे जैसा कवि अनुभव करता है। Who comes on a scene of adults reconciling, वह बच्चा एडल्ट रिकाउंसिंग बड़ों के बीच में तालमेल बिठाने बिठाते हुए बिठाते हुए बिठाने का प्रयास करता है। ऐसे दृश्य के अंतर्गत उस बच्चे को वो लाता है अपनी कल्पनाओं में। एंड कैन अंडरस्टैंड नथिंग, और वह बच्चा कुछ समझ नहीं पाता है। बट द अनयूजुअल लाफ्टर, उसके समझ में कुछ नहीं आता है, फिर भी अनयूजुअल लाफ्टर, वह एक असामान्य सी हँसी हंसता है। And start to be happy, और खुश होना शुरू कर देता है। तो ये एक प्रकार से कवि कल्पना में चला गया यहाँ पर, वह बच्चे जैसा अनुभव करता है ये दोनों दृश्यों को देख करके।
शाम के दृश्य को, बगीचे के दृश्य को और सोन चिड़िया के बोलने के दृश्य को, इन तीन दृश्यों को देख करके उसे बच्चा जैसा अनुभव होता है और इस प्रकार से वह कल्पनाओं में चला जाता है और उस बच्चे को वह अपने आप को बच्चा मानते हुए बड़ों के बीच में तालमेल बिठाता है। यदि उनकी बातें उनकी उसके समझ में नहीं आती है, फिर भी वह एक सामान्य से हँसी हंसता है और खुश होना शुरू कर देता है, जैसे आमतौर बच्चे करते हैं, वैसा ही, वैसी ही बात यहाँ पर कवि द्वारा कही जा रही है।